पंचमेवा लड्डू बनाने के लिए हमने लिए हैं सौ ग्राम मखाने और इन्हें मीडियम टू लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट आप भून लें। मखाने भुने हैं या नहीं भुने हैं, इसको आप हाथों से थोड़ा दबा के देखें। अगर दबाते ही ये टूट जाता है तो समझिए कि ये रोस्ट हो चुका है। अगर ये रोस्ट नहीं होगा तो इस तरह से नहीं टूटेगा। अब हमने लिए हैं सौ ग्राम बादाम, इसको भी हम इसी तरह से तीन से चार मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो लीजिए ये बस तोड़ के आप देख लें, अगर तुरंत टूट जाता है तो समझिए कि ये भुन चुका है, नहीं तो एक डेढ़ मिनट और भून लें। इसे भी हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हमने लिए हैं मगज। तो व्यूवर्स, जब आप मगज, इसमें हमने सौ ग्राम मगज लिए हैं और इन मगज को एक घंटे की हमने धूप दिखाई है ताकि इसमें अगर हल्की सी स्मेल हो तो वो निकल जाए। अक्सर खरबूजे के बीच में स्मेल हो जाती है तो इसे एक घंटे की धूप ज़रूर दिखाएँ और थोड़ा साफ़ कर लें। और इसे लो फ्लेम पर इसमें चटकने की आवाज़ आएगी। जब ये भुनेंगे तो इसमें चटकने की आवाज़ आएगी और इनका साइज़ डबल हो जाएगा और ये साफ साफ दिखाई देता है कि ये भुन चुके हैं। तो चलिए, ये बढ़िया से हमारे भुन रहे हैं, इन्हें भी हम अब निकाल लेते हैं, ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक प्लेट में और ठंडा कर लेंगे। जितने भी आप ड्राई फ्रूट्स को भून रहे हैं इन्हें एक बार ठंडा ज़रूर कर लें, गरम नहीं पीसना इन्हें बाद में। देखिए कितना बढ़िया से भुने हैं। अब हमने लिया है सौ ग्राम नारियल पाउडर। इसका हमें केवल कच्चापन निकालना है, इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। बढ़िया खुशबू आती है इसे भूनते समय। अब हमने लिया है सौ ग्राम किशमिश। इसको बस एक से डेढ़ मिनट चलाकर निकाल लेना है। अब हम जो हमने ड्राई फ्रूट्स भुने थे उन्हें पीस लेते हैं। मखाने सौ ग्राम है, ये दो बार में पिस पिसेंगे।
साथ ही हम दूसरे ड्राई फ्रूट्स भी पीस लेंगे। तो अब हम मगज को पीस लेते हैं। तो व्यूअर्स, जो मगज है उसमें थोड़े से मगज आप साबुत छोड़ दीजिएगा, क्योंकि लड्डू में साबुत मगज अच्छा टेस्ट देते हैं। अब हम बादाम को भी पीस लेंगे। तो बादाम को पीसना नहीं है, इसको दरदरा पीसना है, यानी इसमें थोड़े पीस बादाम के आने चाहिए। तो देखिए व्यूअर्स, ये इसमें आपको पीसेस दिख रहे हैं जो कि लड्डू में अच्छा स्वाद देते हैं। अब हम इसमें जो 100 ग्राम हमने भुने थे नारियल पाउडर, वो इसमें डालेंगे। और इसमें हमने डाला है 100 ग्राम पाउडर मिल्क। और इतने मेज़रमेंट के लिए हमने ली है साढ़े तीन सौ ग्राम चीनी, यानी शुगर। तो जैसे पाँच मेवा है सौ सौ ग्राम के हिसाब से वो पाँच सौ ग्राम हुई, लेकिन क्योंकि जो किशमिश है वो मीठी होती है तो उसके लिए हमें अलग से शुगर नहीं चाहिए उसे मीठा करने के लिए तो हम इसमें साढ़े तीन सौ ग्राम चीनी ले रहे हैं। पाँचों मेवा सौ सौ ग्राम थी और दूध सौ ग्राम अलग था, और उसके लिए हमने इसमें चीनी डाली है साढ़े तीन सौ ग्राम। और ये बिल्कुल एक्यूरेट मेज़रमेंट है। आप इस सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ दूध उससे आप इसे गूंथ लें, जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं ना, इसी तरह से। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि दूध जब आप डालें तो थोड़ा-थोड़ा डालें, क्योंकि जैसे ही आप दूध डालेंगे तो चीनी हल्की सी मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। अगर दूध ज़्यादा डलेगा तो ये इसका टेक्सचर ख़राब हो जाएगा। तो इसमें लगभग 125 ml दूध लग चुका है। मखाने थोड़ा ड्राई ज़्यादा होते हैं तो उसके लिए दूध थोड़ा ज़्यादा लगता है। और अब बस इसके आप धीरे-धीरे हाथों से गोल गोल करते हुए बढ़िया से लड्डू बना लें और ये आपके पंचमेवा लड्डू बन के तैयार हैं। व्यूवर्स, ये सेहत के लिए बड़े अच्छे हैं। इसमें घी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं हुआ है, तो आप इन्हें बनाएं, इन्हें सर्दियों में भी आप बना के खा सकते हैं। तीज त्यौहार पे तो आप बना ही सकते हैं और टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है इनका। तो धीरे धीरे आप इनको थोड़ा थोड़ा लेके गोल करते हुए बना लें। बहुत आसानी से और जल्दी से बन जाते हैं।
और इसे, जैसे सर्दियों में अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो मैं आपको एक टिप देती हूँ कि एक गिलास दूध फीका, यानी आप उसमें चीनी ना मिलाएँ और एक लड्डू आप ये डेली रात को सोते समय या सुबह एक टाइम ले लें तो आपको ज़्यादा ठंड भी नहीं लगेगी और इससे आपकी सेहत भी अच्छी हो जाएगी। तो चलिए धीरे धीरे करके हम सारे ही लड्डू बना लेते हैं। तो इसमें जो मेवे थी वो 100-100 ग्राम थी, यानी पाँचों मेवा 100 ग्राम, 100 ग्राम दूध लिक्विड और 100 ग्राम पाउडर मिल्क और साढ़े तीन सौ ग्राम शुगर। तो ये है मेज़रमेंट और आपके ढेर सारे लड्डू बनके तैयार हैं। तो व्यूवर्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए, देखते हैं कैसा बना है, इसे एक बार चेक करते हैं। बहुत ही बढ़िया बना है।